मैं आर्थिका सामानता पर बात करूँगी एक परसेंट देश के पास 40 प्रतिशत संसाधन है एक प्रतिशत देश के पास अगर 40 प्रतिशत संसाधन है तो अडानी जी के महा स्कैम के बारे में कौन बात करेगा एक व्यक्ति जिसको आपने 609 नंबर से दूसरे नंबर पर लाकर विश्व के सबसे अमीर लोगों की सूची में बिठा दिया आज वो आक्षेपों के घेरें पर है उनके उपर गंभीर आरोप है उनके उपर आरोप है स्टॉक मार्केट में हेरा फेरी करने का उनके उपर आरोप है पैसा बनाने का उनके उपर आरोप है बेनामी संपती का आपने उनको मनपली दी पोर्ट में एरपोर्ट में कृषी में खाद्य में सिमेंट में रिन्यूबल एनरजी में लेकिन जब आज उनके आक्षेप सामने आए हैं, आरोब सामने आए हैं, तो प्रधान मंत्री का गला सुखने लगता है और जब राहुल जी उनसे लोकसभा में और हमारे अध्यक्ष उनसे राजसभा में सवाल पुछते हैं, तो उनके कापते हाथों से वो पानी पीते हैं, लेकिन एक भी संसान उनके खिलाफ एक्ट नहीं करता है, कहां है से भी, कहां है RBI, कहां है Directorate of Revenue Intelligence, कहां है ED, कहां है Income Tax, कहां है SFIO, कहां है MCA, एक शब नहीं बोला जाता है, अडानी के खिलाफ, दुनिया भर के संसान, दुनिया भर के मार्केट्स, दुनिया भर के बैंक, उनके खिलाफ एक्शन ले रहे हैं, लेकिन हमारे देश में उनके खिलाफ एक्शन नहीं लिया जाएगा, और मैं उत्तर प्रदेश से आती हूँ और वहाँ पर एक line है जब सैयाब है कोतवाल तो डर कहे का और यही असलियत है एक विक्ती action लेने को तयार नहीं है डाउ जोन्स और S.N.P. action ले रहा है standard chartered action ले रहा है credit space action ले रहा है city bank action ले रहा है UK का regulator action ले रहा है लेकिन हम action लेने को तयार नहीं है और इसका खामियाजा यह देश भुगत रहा है जब आप एक कारोबारी को लेकर दुनिया भर में घूमते हैं और उनका व्यवसाय बढ़ाने की कोशिश करते हैं तो आप बेरोजगारी पर महंगाई पर बढ़ती गरीबी पर आर्थिका सामानता पर बोलने का ना होसला रखते हैं ना बोलने का न्यातिकता रखते हैं